Hello guys welcome back to Solution Mitra. So दोस्तों, आज का क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो कि if three raise to power x plus two plus three raise to power minus x equal to ten then find x. यानी कि मुझे एक इक्वेशन ये इस प्रकार से दे रखी है ये, और मुझे क्या करना है, इसके रूट फाइंड करने हैं या एक्स की वैल्यू क्या करनी है इसमें फाइंड करनी है। तो कैसे करूँगा भाई, सबसे पहले देखो आपको ये पता है कि ए की पावर m इंटू ए की पावर एन, यानी कि बेस सेम होता है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ए की पावर m प्लस एन लिख सकते हैं। इट मीन्स यहाँ पे three raise to power x plus two है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ थ्री की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर टू प्लस यहाँ पे क्या कर सकता हूँ थ्री की पावर माइनस एक्स बराबर क्या हो जाएगा, हाँ थ्री की पावर माइनस एक्स। हाँ इसको भी ऐसे लिख सकता हूँ, देखो ए की पावर माइनस वन को क्या लिख सकता हूँ, वन बाई ए की पावर वन ऐसे लिख सकता हूँ, यानी कि वन बाई ए की पावर वन को मैं ए इनवर्स लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे इसका मतलब है कि मैं इसको ये लिख सकता हूँ वन बाई थ्री की पावर एक्स, ठीक है। चलो ऐसे लिखना चाहिए था मुझे, ए की पावर माइनस एम को ऐसे लिखा जा सकता है वन ओवर ए की पावर एम, यानी जो पावर होती है अगर वो डिनोमिनेटर में पॉजिटिव रही होगी तो नॉमिनेटर में ले जाने पे नेगेटिव हो जाती है। तो सेम लॉजिक से यहाँ पे नॉमिनेटर से डिनोमिनेटर में ले जाने पे फिर से साइन चेंज होगा तो माइनस का प्लस हो गया, बराबर क्या हो जाएगा जी, दस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो three raise to power x को let three raise to power x equal to एक अन्य वेरिएबल वाई मान लिया। अगर मैंने इसको वाई मान लिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ये y into three square, three square कितना हो जाएगा, तीन का power two, three into three कितना हो गया नाइन, प्लस हो जाएगा वन बट्टे थ्री की पावर एक्स को मैंने क्या मान रखा वाई, बराबर कितना हो गया दस। अब देखो ये वाई का जो है इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या बच जाएगा मेरे पे nine y square plus one divided by one equal to ten, ठीक है। इसको थोड़ा फर्दर सिंप्लीफाई किया तो ये वाई इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो ये हो जाएगा nine y square plus one equal to ten of y, ठीक है जी। अब देखो इस टेन वाई को इधर लाता हूँ मैं तो क्या बच जाएगा ये नाइन वाई स्क्वायर माइनस के टेन वाई प्लस का वन इक्वल टू जीरो। तो ये मेरे पे क्या बन गई है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, ठीक है जी। A x square plus b x plus c equal to zero, ये इस फॉर्म में बन गई एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सॉल्यूशन क्या होते हैं, एक तो फैक्टराइजेशन मेथड से कर सकता हूँ मैं, और एक आप श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगा के कर सकते हैं, यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इस प्रकार से निकाल सकता हूँ, x equal to minus of b plus minus root b square minus four a c over two a, ठीक है। एक तो ये होता है, एक फैक्टराइजेशन मेथड होता है, तो मैं यहाँ पे फैक्टराइजेशन मेथड लगाता हूँ फटाफट। तो ये हो जाएगा नाइन वाई स्क्वायर, उसमें क्या करते हैं कि ये और इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं, और ये नाइन इंटू वन नाइन होता है। फिर इस नाइन के ऐसे मल्टीपल देखने हैं कि उनका सम या डिफरेंस ये बीच वाला टर्म मिल जाए, तो ना नौ एकम नौ होता है, ठीक है, और नौ और एक का ही देखो सम कितना होता है दस होता है, यानी मैं इस इसको ऐसे लिख सकता हूँ बीच वाले को nine y minus वाई टेन वाई हो रहा है माइनस का ten y plus one equal to zero. ये इन दोनों में से वाई कॉमन आएगा, नाइन भी कॉमन आ रहा तो ठीक है, नाइन वाई कॉमन आया तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बच रहा है जी वाई इसमें और इसमें बच रहा है वन। यहाँ पे इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन आ गया, ठीक है, वन कॉमन आया माइनस का वन तो ये बचेगा प्लस का वन बच जाएगा, अरे प्लस माइनस का माइनस का वन बच जाएगा बराबर जीरो। अब दोनों में से कॉमन लिया तो वाई माइनस का वन यहाँ से आया और वाई माइनस वन कॉमन आया तो यहाँ क्या बचा आगे वाले में, आगे वाले में बचा नाइन वाई, पीछे वाले में बचा माइनस का वन बराबर जीरो। अब देखो ए इंटू बी बराबर जीरो, इसका मतलब है या तो ए ही जीरो होगा या बी ही जीरो होगा या दोनों के दोनों जीरो होंगे। तो वही लॉजिक लगाते हुए यहाँ पे पहले मैंने y minus one बराबर जीरो रखा, ठीक है, पहले इसके बराबर जीरो रखा तो y बराबर क्या आ गया, वन आ गया, ठीक। एक वैल्यू तो मेरे पे ये मिल चुकी है और एक कहाँ से मिलेगी कि मैंने y ये नाइन वाई माइनस वन बराबर जीरो रखा तो एक यहाँ से मेरे को क्या मिल गया, y बराबर क्या हो जाएगा, ये इधर जाके प्लस का वन हो गया, ये यहाँ मल्टीप्लाई में तो यहाँ जाके डिवाइड में चला गया, तो ये आ गया y बराबर वन बाई नाइन। तो ये दो हमारे पास इस प्रकार से हमारे पास सॉल्यूशन मिल गए, y की वैल्यू वन और वन बाई नाइन। लेकिन अभी हमारा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछ रखा था, क्वेश्चन में तो x की वैल्यू पूछ रखी है और इक्वेशन में हमारे पास ये थी। तो अब ये y जो हमने कहाँ से माना था, हमने थ्री की पावर x को यहाँ पे देखो, थ्री की पावर x को y मान रखा है, तो इसको वापस y की वैल्यू मैं मतलब y की वैल्यू यहाँ पे पुट करनी है, ठीक है। तो हमने मान रखा था जी, हमने मान रखा था थ्री की पावर x बराबर y मान रखा था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करता हूँ, एक एक करके वैल्यू रखता हूँ, थ्री की पावर x बराबर पहले y की वैल्यू वन रखी, ठीक। तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, three raise to power x equal to one तो आ गया है, लेकिन x की वैल्यू फाइंड करनी है जी, ठीक है। थ्री की power x equal to one, okay okay, चलो एक इधर से देखता हूँ पहले, हैं? एक इधर से थ्री की पावर एक्स बराबर वन बट्टे नाइन लिख सकता हूँ, चलो ये तो हो जाएगा आसानी से। हम्म, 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 ठीक है, ये ये भी हो जाएगा ऐसे। देखो ना, अब देखो ये वन कैसे आ सकता है, जब तीन की घात अगर मैं जीरो करूँगा तभी तो वन आएगा। अब थ्री की पावर वन करता हूँ तो तीन की घात एक करने पे भी तीन कम मतलब तीन ही मिलने वाला मेरे को, तीन की घात दो करने पे तो नौ मिलने वाला, यानी कि घात बढ़ाने पे तो ये बढ़ता ही जाएगा। सिर्फ three raise to power two करने पे मेरे को क्या मिलने वाला है, जीरो करने पे सॉरी वन मिलने वाला है। इसका मतलब यहाँ से मुझे पता चल रहा है एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि मैं यहाँ से जानता हूँ थ्री की पावर जीरो करने पे ही मेरे को वन मिल सकता है। तो यहाँ से मुझे पता चल गया एक्स की वैल्यू जीरो है। सेम मैनर में यहाँ पे इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन बाई नाइन को अभी मैंने कहा था इसको मैं वन बाई थ्री स्क्वायर लिख सकता हूँ, तीन तीन नौ, ठीक है। अब ये घात ऊपर जाएगी तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री की पावर माइनस टू। अब देखो ये देखो दोनों के दोनों क्या हो गए, सेम हो गए, बेस क्या है तीन है, यहाँ पे बेस क्या है तीन है, दोनों की पावर भी सेम होगी तभी तो बराबर होंगे, ठीक। इसका मतलब एक्स बराबर यहाँ से क्या पता चला मेरे को कितना है, माइनस का दो। तो एक एक्स बराबर आ गया जीरो, एक एक्स बराबर आ गया माइनस का दो।
ठीक है। और मुझे x की वैल्यू फाइंड करनी थी, तो ऐसे इस प्रकार से x की वैल्यू फाइंड कर सकते थे जी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। मिल फिर से मुलाकात होगी आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए आ, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने काम में व्यस्त रहिए। धन्यवाद।